हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel PhysioERA and I am your host Khadija. तो आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो trapezius पर होगा। trapezius मसल पर रहेगा, इसको हम ट्रैप्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप ये देखिए, हमारे नेक के बेस से स्टार्ट होकर के हमारे बैक को और शोल्डर को काफ़ी हद तक कवर किए हुए है, ठीक है। तो trapezius मसल जो है हमारी, ये हम थ्री फाइबर्स हमने इसे डिवाइड कर दिया या थ्री फर्दर पार्ट्स में ये डिवाइडेड है। इसमें सुपीरियर ट्राइसेप यानी कि ये, मिडल ट्राइसेप यानी कि ये बीच में, एंड इन्फीरियर ट्राइसेप यानी कि ये लास्ट वन पोर्शन। तो सुपीरियर मीन्स जो ऊपर वाला पोर्शन होता है एंड इन्फीरियर मीन्स जो नीचे वाला पोर्शन होता है, इसलिए इसी बेसिस पे हमने इसको नाम दिए हैं। इसे हम अपर, मिडिल एंड लोअर भी कह सकते हैं। इसे हम डिसेंडिंग, ट्रांसवर्स एंड असेंडिंग भी कह सकते हैं। ओके, तो डिसेंडिंग, ट्रांसवर्स और असेंडिंग का मैं आपको बताती हूँ किस लिए इसका नाम ये दिया गया है, बिकॉज सुपीरियर इंफीरियर के बिहाफ पे इनके लोकेशन के, और डिसेंडिंग और असेंडिंग किस बिहाफ पे दिया गया है देखते हैं। जस्ट आपको याद रहे इसलिए मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। आपने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा होगा, उसमें हमारी लार्ज इंटेस्टाइन होती है, कुछ इस तरह से उसकी शेप होती है। ओके, तो इसे हम बोलते हैं असेंडिंग कोलोन, इसे हम बोलते हैं ट्रांसवर्स कोलोन और इसे हम बोलते हैं डिसेंडिंग कोलोन, ठीक है, डिसेंडिंग कोलन। तो असेंडिंग जो होती है वो नीचे से ऊपर की तरफ होती है, ट्रांसवर्स जो होता है वो कैसा होता है, स्ट्रेट होता है। ट्रांसवर्स सेक्शन तो आप जानते होंगे, हॉरिजॉन्टली होता है, और डिसेंडिंग जो होता है हमारी ऊपर से नीचे की तरफ जाती है। तो अब ये हमारा फर्स्ट वन पार्ट जो है ये हमारा डिसेंडिंग पार्ट है, डिसेंडिंग, ठीक है, ट्राइसेप है। डिसेंडिंग क्यों है? सुपीरियर पार्ट जो है वो हमारा डिसेंडिंग पार्ट है बिकॉज उसके जो फाइबर्स हैं वो ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ को आ रहे हैं, ठीक है। ट्रांसवर्स इसका नाम हमने क्यों दिया था मिडल पार्ट का, बिकॉज इसके जो फाइबर्स हैं वो ट्रांसवर्स यानी हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टली हैं। और असेंडिंग पार्ट यानी हमारा इंफीरियर पार्ट जो है वो असेंडिंग हमने उसे क्यों रखा, बिकॉज इसके जो फाइबर हैं वो नीचे से ऊपर की तरफ हैं। ओके, तो असेंडिंग, डिसेंडिंग, इस वजह से हम क्या कर लेते हैं, इसको नाम रख देते हैं इसे असेंडिंग डिसेंडिंग भी। तो ये तो हो गए हमारे इसके कितने पार्ट्स में ये डिवाइडेड है, कितने पोर्शंस इसके डिवाइड कर रखे हैं उसके बिहाफ पे, ठीक है। इसके नाम मैंने आपको बता दिए हैं। और क्या कहते हैं इसको हम डायमंड शेप भी देख रहे हैं कि डायमंड शेप मसल है, तो इसकी शेप कैसी है, डायमंड शेप। अब हम देखते हैं सुपीरियर ट्राइसेप, सुपीरियर ट्राइसेप का origin, यानी अब हम trapezius का origin डिस्कस करते हैं। सुपीरियर ट्राइसेप आप देखिए, सुपीरियर न्यूकल लाइन, ठीक है, and external occipital protuberance. Nuchal line, ये हमारी न्यूकल लाइन है, बीच में आप देख रहे होंगे। इसमें ये जो ऊपर वाले पोर्शन पे है, मतलब ऊपर की तरफ है, यानी सुपीरियरली जो है वो सुपीरियर न्यूकल लाइन है। तो सुपीरियर न्यूकल लाइन से हमारी कौन सी पोर्शन अटैच होगा ट्राइसेप का, सुपीरियर पोर्शन या डिसेंडिंग पोर्शन, ओके। और एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबरेंस, ये जो पोर्शन है हमारा यहाँ, ये हमारा एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबरेंस होता है, ओके। और अब हमारा middle tricep, middle trapezius, sorry trapezius जो है वो vertebra T one to T four से ओरिजिनेट करता है। ये हमारी वर्टिब्रा है, देखिए यहाँ से ये दिख रहा होगा T one, T one vertebra से कहाँ तक रहता है ये, टी फोर, ये इसके ओरिजिनेशन पॉइंट है इधर न्यूकल लाइन की तरफ, ठीक है। ये T one to T four से ओरिजिनेट करता है। और जो हमारा इन्फीरियर है यानी हमारा असेंडिंग ट्राइस trapezius है वो हमारा टी फाइव से है। देखिए ये टी फाइव है हमारी, ठीक है, टी फाइव से ओरिजिनेट हो रहा है ये, और कहाँ तक, टी ट्वेल्व से ओरिजिनेट हो रहा है। टी फाइव से टी ट्वेल्व जो है ये इसका ओरिजिनेशन पॉइंट है पूरा का पूरा, तो ये यहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है हमारा इन्फीरियर trapezius. अब हम देखते हैं इसका insertion. Insertion कहाँ कहाँ होता है। सुपीरियर ट्राइसेप का insertion कहाँ होगा, lateral third of clavicle, clavicle के लेटरल साइड कहाँ होगा, इधर, ठीक है। जो हमारी क्लेविकल है उसके लेटरल थर्ड पोर्शन से हमारा फर्स्ट यानी सुपीरियर ट्राइसेप यानी हमारा डिसेंडिंग पोर्शन इंसर्ट होगा जाके। मिडिल ट्राइसेप यानी ये पोर्शन हमारा किससे अटैच होगा, मीडियल एक्रोमियन मार्जिन, ठीक है, हमारी एक्रोमियन प्रोसेस जो है उसकी मीडियल मार्जिन से, और हमारी जो स्पाइन ऑफ स्कैपुला है उसकी सुपीरियर क्रेस्ट से, ठीक है, क्या अटैच होगा हमारा, मिडिल पार्ट।
इंफीरियर trapezius जो है वो हमारे ये स्कैपुला की स्पाइन है, ये पूरी स्कैपुला की स्पाइन से हमारा इंफीरियर trapezius क्या होगा, इंसर्ट होगा जाके। ओके, तो ये इसके origin और insertion थे। नेक्स्ट वन इसकी nervesupply। इसकी nervesupply जो है वो स्पाइनल एसेसरी नर्व और सर्वाइकल स्पाइनल नर्व्स यानी C three C four, C three और सी फोर, ये इसकी nervesupply के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं ये नर्व्स। अब हम इसके action देखते हैं। Action भी हमारे तीनों पोर्शन का अलग-अलग होगा, ठीक है। सुपीरियर पोर्शन जो है उसका क्या action है, एलिवेट करना स्कैपुला को और एक्सटेंड करना, लेटरली बेंड करना हमारी नेक को, ठीक है। अब जो हमारा सुपीरियर पार्ट है वो क्या करेगा, एलिवेट करेगा, हमारे, अ, एलिवेशन में हेल्प करेगा। जब हम अपने शोल्डर्स ऊपर की तरफ करते हैं तो वो पोर्शन, वो हमारा action होता है एलिवेशन का। तो एलिवेशन जब हम कर रहे होते हैं तो हमारा सुपीरियर पार्ट जो है trapezius का वो वर्क कर रहा होता है तभी। और जब हम अपनी, अ, नेक को साइड बेंड करते हैं, साइड बेंड करते हैं तब कौन हेल्प करता है, trapezius, ठीक है। और जब हम क्या करते हैं, अपना नेक एक्सटेंड करते हैं, फ्लेक्शन जो होता है हमारे सर को आगे की तरफ कर लेना और एक्सटेंशन जो होता है हमारे सर को पीछे की तरफ कर लेना। तो नेक का जो एक्सटेंशन है यानी हमारे सर को हम जब पीछे की तरफ करते हैं वो कौन कराता है, trapezius का सुपीरियर पार्ट। और मिडल पार्ट क्या कराता है, ये कराता है रिट्रैक्ट्स स्कैपुला। रिट्रैक्ट मतलब देखिए प्रोटेक्ट कैसा, रिट्रैक्ट कैसा होता है, जैसे कोई आपके बैक में पंच कर रहा होता है तो आप क्या करते हो, अपनी बैक अंदर की तरफ कर लेते हो, तो वो पो-, वो जो action होता है वो होता है रिट्रैक्शन का। रिट्रैक्ट कर लिया उसने स्कैपुला को, ठीक है। तो वहाँ पे जो वर्क कर रही है वो मिडल पार्ट कर रही है trapezius की, है ना। और जो हमारा लास्ट पार्ट है यानी हमारा इंफीरियर पार्ट कह लो या आप कह लो असेंडिंग पार्ट इसको trapezius का, तो ये किस में हेल्प करता है, डिप्रेशन ऑफ स्कैपुला में। हमारा जो स्कैपुला है वो डिप्रेस करने में हेल्प करता है उसको, ठीक है। स्कैपुला को नीचे की तरफ, जब हमारे स्कैपुला नीचे की तरफ करते हैं हम, ठीक है, एलिवेट हो गया ऊपर की तरफ उठाना और डिप्रेस हो गया नीचे की तरफ करना। जब हमारा, अ, स्कैपुला नीचे की तरफ जा रहा होता है तो कौन वर्क करता है, इंफीरियर पोर्शन। और जब हमारा स्कैप, ये स्कैपुला ऊपर की तरफ जा रहा होता है तो हमारा हेल्प करता है trapezius का सुपीरियर पोर्शन, ठीक है।
तो ये हमारे एक्शन हो गए। I hope clear हो गए हों आपको। अब देखते हैं हम इसका clinicalanatomy, क्लिनिकल रेलेवेंस बोल दीजिए या। तो मैंने इसमें एक डिफॉर्मिटी डिस्कस की है, ठीक है। ये डिफॉर्मिटी जो होती है वो किस वजह से होती है, जब हमारी डैमेज हो जाती हैं तीन नर्व में से कोई भी एक नर्व डैमेज हो गई तो हमारे स्कैपुलर विंगिंग की कंडीशन बन जाती है। स्कैपुला विंगिंग जो है हमारा वो किसकी वजह से, इन तीन नर्व्स की वजह से हो सकता है। इनमें से कोई भी एक डैमेज हो जाए तो हमारे स्कैपुला जो है वो विंगिंग स्कैपुला की कंडीशन में आ जाता है। लॉन्ग थोरेसिक नर्व जो है वो हमारे सेरेटस एंटीरियर मसल को सप्लाई करती है। डोर्सल स्कैपुलर नर्व जो है वो हमारे रोम्बॉइड मेजर रोम्बॉइड मसल को सप्लाई करती है। And S spinal accessory nerve जो कि हमारे किसको, trapezius को सप्लाई करती है, और हम trapezius ही डिस्कस भी कर रहे हैं, ठीक है। That's why मैंने ये उठाया है। तो अगर हमारी स्पाइनल एसेसरी नर्व डैमेज हो जाती है तो हमारे trapezius जो मसल है उसकी ये सारी वर्किंग जो है ये डिस्टर्ब हो जाएगी। जब ये वर्किंग डिस्टर्ब हो जाएगी तो हमारे स्कैपुलर विंगिंग की कंडीशन बन जाएगी। तो एक तरह से trapezius की डिफॉर्मिटी जो है, trapezius में अगर डिफॉर्मिटी आ जाए तो हमारे ये कंडीशन बनेगी। तो इसलिए मैं इसका clinicalanatomy मैंने जस्ट ये डिस्कस किया है। ये स्कैपुला विंगिंग जो है मैं इस पर पूरा एक वीडियो बनाऊंगी अच्छे से, तो वो आपको और अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगा। तो ये इसका एक क्लिनिकल रेलेवेंस था। I hope ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर गाइस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन हिट करें जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। And also comment. Thanks for watching. Thank you.